नमस्कार, Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल में आपका स्वागत है। बात करेंगे आज के राशिफल की। 15 फरवरी 2023 budhvar, 15 Feb 23 वेडनेसडे। तुला राशि यानी Libra का आज क्या हाल है, तो बात करते हैं ग्रह स्थिति की। तो राहु मेष में चल रहे हैं, केतु तुला में चल रहे हैं, बुध मकर में है और गुरु अपनी उच्च राशि मीन के अंदर है। और आज ही गुरु के साथ शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है, तो वो गुरु के घर में आ रहे हैं, यानी कि मीन राशि में गुरु और शुक्र दोनों हैं। तो शुक्र का ये राशि परिवर्तन है, ये तुला राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा है। मंगल वृषभ में चल रहे हैं, ये भी अच्छे हैं। चंद्रमा आज पूरे दिन वृश्चिक राशि में रहेंगे और सूर्य शनि और शुक्र की युति होनी, सूर्य और शनि की युति है कुंभ राशि में। तो ग्रह स्थिति आपको कैसे प्रभावित करेगी इसकी चर्चा करते हैं। आज कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है जो 7:39 तक है, उसके बाद दसवीं तिथि है। दसवीं तिथि को विजया तिथि भी कहते हैं और ये सभी कार्य के लिए प्रशस्त होती है। ज्येष्ठ नक्षत्र है आज 12:46 तक, उसके बाद मूला नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। वणिजकरण है। तो बात करते हैं आज के शुभ समय की। वैसे तुला राशि का आज का पूरा दिन ही शुभ है, पर फिर भी आप अगर कोई शुभ कार्य करते हैं तो आपके लिए बेहतर समय है 10:30 से लेके 12 ओ क्लॉक तक का। तो ये बहुत ही अच्छा टाइम है, शुभ का टाइम है। उसके बाद दूसरा मुहूर्त मिलता है, वो है विजय का मुहूर्त, जो 2:30 से 3:15 के बीच में है। तो ये भी अच्छा मुहूर्त है, 2:30 से 3:15 के बीच में आप कार्य कर सकते हैं। और शाम को भी 4:30 से 5 बजे तक, 5:50 तक का टाइम श्रेष्ठ है। अब बात करते हैं ऐसे टाइम की जिसमें हमको कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। ऐसे समय किए गए शुभ कार्य पूर्ण रूप से सिद्ध नहीं होते हैं और वो फलदायी भी नहीं होते हैं, उनमें कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। तो वो है आज का राहु काल, जो 12:40 से लेके 2.06 यानी कि 12:40 से लेके दो बज के छः मिनट तक रहेगा। इस समय कोई भी शुभ कार्य करने से बचे। अब बात करते हैं आपके राशिफल की। तो आज तुला राशि वालों को नॉर्थ दिशा में अगर यात्रा करनी पड़े तो उनको तिल खा के घर से निकलना चाहिए या फिर 10 कदम दूसरी दिशा में जाके फिर अपने कार्य के लिए नॉर्थ दिशा में जाएं। तो इस टाइप से यात्रा के समय ध्यान रखें कि आज नॉर्थ दिशा की यात्रा में दिशाशूल है। आज इनका किस्मत बहुत इनका साथ देगी तुला राशि वालों के लिए और सभी सोचे हुए कार्य पूर्ण होंगे। और ख़ास बात यह है कि सभी सोचे हुए कार्य अपने समय से पहले ही पूर्ण हो जाएंगे, यानी कि उसमें आपको ज़्यादा माथापच्ची नहीं होएगी और वो शीघ्र ही पूरे हो जाएंगे। बहुत ही बढ़िया दिन है, भाग्य आपके साथ है और आपके साथ वाले लोग भी आपका सहयोग करेंगे।
व्यापार में कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो आप कर सकते हैं। नई तकनीक और नई रिसर्च करके आप व्यापार में कुछ न कुछ नया करने की सोचेंगे, जिससे आपके लाभ की मात्रा भविष्य में बढ़ जाएगी। भाग्य के सहारे आपके सब काम हो जाएंगे। तो आज भाग्य प्रबल है, आज कुछ भी आप नया काम कर सकते हैं। व्यापारियों को अगर पुराना निवेश उनका किया हुआ है पहले का, यानी कि अभी 20 दिन पहले या 15 दिन पहले आपने जो कार्य किए थे वो निवेश आपके लिए फलदायी होगा और आपको भाग्य का साथ मिलेगा। तो सब काम व्यापारियों के अच्छे हो रहे हैं, बस उनको कोई बड़ा निवेश करने से आज बचना चाहिए। बड़े निवेश के लिए आज का समय श्रेष्ठ नहीं है, छोटा निवेश आप कर सकते हैं। बाकी पूर्व के किए गए निवेश का लाभ आज मिलेगा। परिवार में आपको पूरा सहयोग मिलेगा, परिवार के साथ समय अच्छा व्यतीत होएगा और पत्नी के साथ भी आपका अच्छा सहयोग रहेगा। पत्नी का प्रेम, लाइफ पार्टनर का प्रेम आपको मिलता हुआ दिख रहा है। खास बात यह है कि आपको सभी लोग आज सहयोग कर रहे हैं, तो परिवार के सदस्यों के साथ वाद विवाद न करें, चाहे वो आपकी संतान हो, लाइफ पार्टनर हो या फिर आपके माता-पिता हो। तो परिवार के लोगों से आज सौहार्दपूर्ण प्रेमपूर्ण संबंध रखें और अपनी वाणी पे नियंत्रण रखें। ये आपके लिए एक हिदायत है कि आप अपने संबंधों को बचा के चलें और संबंधों में मधुरता बनाए रखें, क्योंकि सभी लोग आज आपका सहयोग कर रहे हैं और भाग्य भी आपका आपका प्रबल है। नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो कार्य क्षेत्र में प्रमोशन हो सकता है, कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी और वहाँ भी आपके कार्य समय से पूरे होंगे। आपको सभी लोगों का वर्क प्लेस पे सहयोग मिलेगा, उच्च अधिकारी भी आपसे प्रसन्न रहेंगे। धन लाभ के योग व्यापारियों को और नौकरी पेशा दोनों को मिलने मिल रहे हैं। प्रबल योग है धन योग का, धन का आगमन आपका हो जाएगा। वर्क प्लेस पे आपका सबका सहयोग है और आपको वहाँ पे मन भी लगेगा। सारे सोचे हुए कार्य समय से पूर्ण होते हुए हर क्षेत्र में आज देखे जा रहे हैं। बेहद ही अनुकूल समय है और आज एक खास बात है कि आप अपने किसी दोस्त से मुलाकात करना चाहते हैं, कोई पुराना दोस्त है तो उससे मुलाकात के लिए आज का दिन श्रेष्ठ है। और कोई बिजनेस की मीटिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन श्रेष्ठ है। कुल मिला के बढ़िया दिन का आप यूज़ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। व्यापारियों को व्यापार की जो भी अड़चन अभी कुछ समय से आ रही थी वो दूर होएगी। कोई कानूनी परेशानी आ रही थी, सारी रुकावटें, परेशानियां, अड़चनें दूर होएगी और व्यापार में उन्नति होएगी। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया है। विद्यार्थियों को भी सभी लोगों का सहयोग मिलेगा और उनका मन पढ़ाई में लगेगा और उनके पढ़ाई में कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट दिखाई दे रहा है। प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव उतार चढ़ाव की स्थिति है। प्रेम संबंध में आप थोड़ा सा अपने जीवन साथी या अपने लव रिलेशन के पार्टनर है तो उनका थोड़ा ध्यान रखिए और अपनी वाणी पे संयम रखिए।
स्वास्थ्य की बात करते हैं तो आज आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा नरम रह सकता है। लगातार काम करते रहने के कारण कुछ समय से आप काफ़ी मेहनत कर रहे थे और आज भी आप मेहनत करेंगे तो कमर दर्द की शिकायत आपको हो सकती है। उपाय के तौर पे जाने तो आज का आपका शुभ रंग ग्रे है और शुभ अंक है एक। उपाय यही है कि आप सबसे पहले किसी से बहस न करें, चाहे आप परिवार में रहें, वर्क प्लेस पे रहें, व्यापार स्थल पर रहें या अपने फ्रेंड सर्कल के रहें। आज आपको बहस से पूरी तरीके से बचना है और पूजा पाठ के अंदर आप भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाएं और एक लोटा जल चढ़ाएं और अपनी मनोकामना भगवान शंकर के सामने रखें। इससे आपको आने वाले जीवन में मानसिक रूप से शांति रहेगी और तनाव भी दूर रहेगा, साथ ही धन लाभ के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। भगवान शिव की आराधना करने के साथ साथ आप आज आपको, क्योंकि धन के योग आपके बन रहे हैं, तो आप माता लक्ष्मी की पूजा घर पे कर सकते हैं। श्री यंत्र की पूजा भी आपके लिए शुभ फलदायी रहेगी। कार्यक्षेत्र में अगर आप उन्नति चाहते हैं तो आज के दिन आप हरे रंग का उपयोग न करें और ग्रे कलर का, काले कलर का उपयोग आज आप कर सकते हैं। कुल मिला के बढ़िया भाग्य का साथ आपको मिल रहा है, सोचे हुए कार्य पूरे हो रहे हैं, तो अपना दिन आप आराम से बिताएं। आपको चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में ओम नमः शिवाय कर लिखिए और धन्यवाद आपने वीडियो देखा इसके लिए।